लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइफ को सब्स्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत दुए राहूल गांदी जी ने प्रियंका गांदी जी ने हमारी राष्ट्य अज्यक्षा श्रीमती सोनिय गांदी जी ने डॉक्टर मन्मोन सिंग जी ने देश के विबिन मुख्यमंत्रियों ने समय समय पर बोला कि GST इन लाइफ सेविंग ड्रग्स पर वेक्सीन्स पर पर पीपी किट्स पर एंबुलेंस पर अभी मौजुदा समय में GST लगाना जायज नहीं है तो वित्मंत्री जी ने एक अजीब सा तर्क कि अगर हम GST हटा देंगे तो इनकी कीमते और बढ़ जाएगी यह तर्क है हमारे मानिय वित्मंत्री जी का मैं वित्मंत्री जी पू वित्मंत्री जी ने तर्क दिया कि अगर हम GST हटा देंगे तो इन प्रडेक्स की प्राइस और बढ़ जाएगी मैडम जब हम बोलते हैं कि आप फाइनल प्रडेक्स के उपर GST हटाओ तो नेचुरली जो उस प्रडेक्स के बनने में जो राव मैट्रियल यूज होता है वो भी exempt करने पडेंगे अन्य था वो input tax credit का माध्यम से आपको अंतिम उप्भोकता को benefit नहीं मिलेगा आप argument क्यों देर है madam don't try to teach GST to the people of our country we are right now facing a severe pandemic everywhere people are dying because of lack of oxygen lack of remedy receiver lack of ventilator lack of beds in the hospital and you are giving us a lecture on the GST हम आप सको कहना चाहते है और madam आपको समझ में नहीं आ रहा है तो please convene the GST council meeting our finance ministers are going to teach you that how GST exemption is going to give relief to the final consumer of these products हमारे वित्मंत्री आपको GST council की meeting में बता देंगे तुरंत प्रभाव से आप GST council की meeting convene करें और फिर भी आपको समझ में नहीं आता है ma'am I can give you a six page tutorial please go through that कि कि किस तरह final product की GST हटानी है और किस तरह जो product input raw material use करते हैं उसमें GST exempt करनी है हुआ हुआ है